Hello friends, how are you? I hope you are all well. मैं रामकुमार भारती, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ईयर का सबसे लास्ट पार्ट है, जिसे हम inner EAR के नाम से जानते हैं। तो आज हम inner EAR को इस video में डिस्कस करेंगे। तो जो inner EAR होता है वो हमारे कान का सबसे अंदरी वाला भाग होता है, अंदर वाला भाग होता है। तो इसमें देखिए कि it is also called a labyrinth and aureus interna. इसको हम लेब्रियंथ और ऑरियस इंटरना के नाम से जानते हैं। Then it is also present main sense organ of hearing and balancing. और यह जो आपका प्रेजेंट होता है, जो आपका मेन सेंस ऑर्गन होता है ना, यह आपका सुनने और बैलेंसिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, जो inner EAR होता है। Then it is network of fluid fill channel. यह एक नेट नेटवर्क है आपका फ्लूइड फिल चैनल्स का और कैविटी का। मतलब कान के अंदर कुछ लिक्विड्स, चैनल्स और कैविटी प्रेजेंट होते हैं। जैसे इट्स प्रेजेंट्स टू लेब्रियंथ और कैविटी आर। Inner EAR में दो कैविटी और लेब्रियंथ प्रेजेंट्स होते हैं। पहला का नाम है बोनी लेब्रियंथ, दूसरा का नाम है membranous labyrinth. Then membranous labyrinth जो होता है वो आपका इनक्लोज होता है बोनी लेब्रियंथ के साथ। जो बोनी वाला पार्ट होता है वो मेम्ब्रेनस लेब्रियंथ को क्या कर देता है, कवर कर देता है। Then it is located in temporal bone of petrous fossa. यह आपका टेम्पोरल बोन की तरफ पैटलर फोसा में स्थित होता है। Then इस स्लाइड्स में हम देखेंगे parts of inner ear. Inner ear के कुछ पार्ट्स होते हैं, जैसे it has three part. Inner ear के तीन गो पार्ट होता है, ठीक, थ्री पार्ट्स होते हैं। फर्स्ट जो होता है वो थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल कहलाता है। सेकंड जो होता है वो वेस्टिबुलो या ओटोलिथ ऑर्गन कहते हैं, और तीसरा को कॉन्क्लिया कहते हैं। ये तीन पार्ट्स मिल करके आपका inner EAR का फॉर्मेशंस करता है, निर्माण करता है। जैसा कि आपको इमेज में दिखाई दे रहा होगा, inner EAR हमें बाहरी से दिखाई नहीं देगा। Inner EAR कान के अंदर वाले पार्ट्स को कहते हैं, यानी इंटरनल पार्ट हो गया। तो सबसे बाहर एक ऑडिटोरी कैनाल दिख रहा होगा, उसके जस्ट सटे होते हैं कान का पर्दा, जिसे हम ईयर ड्रम्स कहते हैं। उसके बाद आप उसमें आपको दिख रहा होगा सेमी सर्कुलर कैनाल, और उसके अंदर में आपको एक कॉन्क्लिया करके एक बोन दिख रहा होगा। यही सब स्ट्रक्चर मिल करके क्या करते हैं, inner EAR का फॉर्मेशन करते हैं, जिससे हमें क्लियर सुनाई देता है। Then first हम देखते हैं थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल के बारे में। तो it's help to balance and posture maintaining. यह थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल जो होता है वो हमारी मदद करता है हमारे शरीर को एक बैलेंस और पोस्चर मेंटेनेंस देने में। बेसिकली यह मदद करते हैं हमारे शरीर को संतुलित एक प्रॉपर पोस्चर को मेंटेन करने में। Then the three tiny interconnected fluid filled tubes. इसमें जो होते हैं वो तीन इंटरकनेक्टेड फ्लूइड जो होते हैं वो फिल रहते हैं ट्यूब्स में। Then it place at right angle to each other. और यह तीनों ट्यूब्स जो हैं फ्लूइड से भरा हुआ वो एक दूसरे के बिल्कुल राइट एंगल पर प्लेस्ड होते हैं या रखे होते हैं। Then इस स्लाइड्स में हम बात करेंगे वेस्टिबुलो या ओटोलिथ ऑर्गन के बारे में। यह inner EAR का दूसरा पार्ट है। तो it is also called a otolith organ. इसे हम ओटोलिथ ऑर्गन के नाम से जानते हैं।
The two organs presence in otolith organs are. Otolith organ में दो गो ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं या दो ऑर्गन्स प्रेजेंस होते हैं। फर्स्ट को यूट्रिकल बोलते हैं एंड सेकंड को सैक्यूल बोलते हैं। It's also help to maintain the balance and posturing. ये दोनों जो होते हैं यूट्रिकल और सैक्यूल्स, ये आपकी मदद करते हैं हमारे शरीर को संतुलन और प्रॉपर पोस्चर मेंटेन करने में। जब आपने क्रेनियल नर्व्स पढ़ा होगा तो उसमें वेस्टिबुलो कोक्लियर नर्व्स आपको ने पढ़ा होगा। यह उसका जो काम होता है वो क्या करता है, बैलेंस एंड पोस्चरिंग का करता है और hearing का काम करता है। सुनने में वो नर्व्स हमारा क्रेनियल नर्व्स मदद करता है और हमारे शरीर को बैलेंस एंड पोस्चर प्रदान करने में मदद करता है। Then इस स्लाइड्स में देखिए वेस्टिबुलो के बारे में नेक्स्ट पॉइंट कि the combinations of three semi circular canal and vestibule are called vestibular apparatus. आपका तीन सेमी सर्कुलर कैनाल और वेस्टिब्यूल मिल करके आपका वेस्टिबुलो अपरेटस का निर्माण करता है। And this apparatus help in balance and posture. और यह जो वेस्टिबुलो अपरेटस है यह आपकी मदद करता है बैलेंसिंग एंड पोस्चरिंग में। And it is form by utricle and saccule. जैसा कि अभी मैंने बताया कि यह जो बना होता है आपका वेस्टिब्यूल वो यूट्रिकल और सैक्यूल से मिलकर के बना होता है। And vestibule present sensory receptor is called macula. Vestibula के पास कुछ सेंसरी रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं जिसे हम मैक्यूला कहते हैं। And it's help in balancing. ये प्रॉपर तौर से क्या करता है, शरीर को संतुलित करने में इस्तेमाल किया जाता है, यूज़ करते हैं। एंड लास्ट पार्ट देखें कोक्लिया के बारे में, तो it is a coiled structure. जो कोक्लिया पार्ट होता है वह एक क्वाइल्ड स्ट्रक्चर होता है, कुंडली नुमा स्ट्रक्चर होता है, लाइक ए स्नेल सेल। जैसे कि आपका स्नेल्स जो होता है ना, उसका जो शंख होता है या उसका जो सेल होता है उसके स्ट्रक्चर के आकार का दिखाई देगा आपको cochlea. And it is inner most part of the inner ear. यह आपका inner EAR का सबसे अंदर वाला पार्ट होता है। And broad base and apex. यह जो कोक्लिया होता है उसका बेस ब्रॉड होता है और उसका जो हाई होता है वो एपेक्स होता है, जिसे कुपुला कहते हैं। And it is important in hearing due to presence of sense organ. और यह हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है क्योंकि ये इसी सेंस ऑर्गन से क्या करते हैं, हम सुनने में मदद करते हैं। Then अब हम बात करेंगे physiology of hearing. आखिर हम कोई भी चीज़ को सुनते हैं तो उसके पीछे उसका physiology क्या है। तो सबसे पहले sound wave produce vibration. कोई भी साउंड वेव जब साउंड करता है तो vibration उत्पन्न करता है। And auricles collect and concentrate wave send to auditory canal. उसके बाद जो हमारे ऑरिकल्स होते हैं, कान के बाहरी का स्ट्रक्चर, वो उसको कलेक्ट करते हैं और कंसंट्रेट करते हैं वेव को और भेज देते हैं आपका ऑडिटोरी कैनाल के पास।
उसके बाद वो वहाँ से पहुँच करके कान के tympanic membrane में जाता है। जैसे ही मेम्ब्रेन में वो आ, साउंड वेव गया, वहाँ पर क्या करेगा, मेम्ब्रेन वाइब्रेट करेगा and vibrations transmit to middle ear. और वाइब्रेशंस के कारण बाहर का साउंड वेव मिडिल ईयर में पहुंच जाएगा, जिसके कारण जो ossicles टू वाइब्रेट, उसमें जो तीन बोन होते हैं ना, वो तीनों बोन क्या करते हैं, आपस में वाइब्रेट होते हैं। सबसे पहले जो बोन वाइब्रेट होता है उसे हम ossicles कहते हैं। उसके बाद वो साउंड वेव आपका inner EAR के कॉन्क्लिया में जाता है, वहाँ कुछ फ्लूइड्स प्रेजेंस होते हैं, जिसके बाद हम क्या करते हैं, उस चीज़ को, उस, उस साउंड वेव को हम सुन पाते हैं।